नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Srikant Kumar, आप देख रहे हैं A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस वीडियो में दोस्तों बहुत ही बड़ी अपडेट। अगर आप phonepe App को इस्तेमाल कर रहे हैं तो phonepe App के अंदर एक बहुत ही बड़ी नया सर्विस को लॉन्च कर दिया गया है, जो आप बिना कहीं गए घर बैठे अपना मोबाइल फ़ोन से सभी बैंक का ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट को निकाल सकते हैं और कहीं भी आप शेयर भी कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी बैंक का ट्रांजैक्शन स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं, निकालना चाहते हैं, तो इस वीडियो में हम phonepe App के माध्यम से बताने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटे को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, उसके लिए सबसे पहले मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है, सर्च बॉक्स में टाइप करना है फ़ोनपे, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस प्रकार से ऐप देखने के लिए मिल जाता है। इस ऐप को सबसे पहले अपना मोबाइल में इस प्रकार से इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद इस प्रकार से ऐप को ओपन कर लेना है। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर को टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है, ओटीपी डालकर सबसे पहले इस ऐप को लॉगिन कर लेना है। उसके बाद इस ऐप को सबसे पहले अलाउ कर देना है। ऐप इस प्रकार से ओपन हो जाता है, जो इस प्रकार के इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। अब आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा प्रोफाइल के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है बैंक अकाउंट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। phonepe App में पहले से ऑलरेडी जितना भी आप बैंक अकाउंट को ऐड करके रखे हैं, इस प्रकार से यहाँ पे सभी बैंक देखने के लिए मिल जाता है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है ऐड न्यू बैंक अकाउंट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ से सबसे पहले अपना बैंक के नेम को सिलेक्ट करना है, जिस बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक के नेम को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए यहाँ पे हम स्टेट बैंक को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे चलिए हम इस प्रकार से सिलेक्ट कर लिए हैं। अब यहाँ पे मोबाइल नंबर से वेरीफाई किया जा रहा है कि इस मोबाइल नंबर से एसबीआई बैंक में कितना अकाउंट ओपन है। तो जितना भी अकाउंट ओपन है इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा सेट पिन के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यूपीआई आईडी बनाने के लिए यहाँ पे दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। पहला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है आधार कार्ड से बना सकते हैं और दूसरा ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है डेबिट एटीएम कार्ड से। अगर आपके पास एटीएम डेबिट कार्ड नहीं है तो यहाँ पे जो दिख रहा है आधार नंबर, इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है और यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है प्रोसीड, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
और यहाँ पे आधार कार्ड का फर्स्ट सिक्स डिजिट आधार नंबर को यहाँ पे टाइप करना है, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा। उसके बाद बैंक के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस नंबर पे भी एक ओटीपी को सेंड किया जाता है। दोनों ओटीपी को फिलअप करना है। उसके बाद यूपीआई पिन यहाँ पे आपको क्रिएट करना है। यूपीआई पिन क्रिएट करने के बाद जैसे आप सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ से आधार यूपीआई आईडी बन जाता है। और अगर आपका पहले से phonepe App में ऑलरेडी बैंक अकाउंट को ऐड करके रखे हुए हैं तो ये सब आपको करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। सीधे आप जो है कि पेमेंट स्टेटमेंट को बहुत ही आसान तरीका से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना है, यहाँ पे जो दिख रहा है हिस्टोरी के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जितना भी आप फ़ोन पे से ट्रांजैक्शन किए हैं, जितना भी आपके फ़ोन पे में पैसा आया है, सारा कुछ यहाँ पे ट्रांजैक्शन देखने के लिए मिल जाता है। इसका अगर आप स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको क्या करना है, यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है डाउनलोड स्टेटमेंट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे सबसे पहले क्लिक करना है। अब यहाँ पे डेट को सिलेक्ट करना है। अगर आप 30 दिन का डाउनलोड करना चाहते हैं स्टेटमेंट तो 30 दिन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप 90 दिन का डाउनलोड करना चाहते हैं तो 90 दिन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर 180 दिन का डाउनलोड करना चाहते हैं तो 180 दिन वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। अगर आप लास्ट 365 दिन का स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं, यानी एक साल का डाउनलोड करना चाहते हैं तो इसको सिलेक्ट करना है। और अगर आप पुराना से पुराना डाउनलोड करना चाहते हैं स्टेटमेंट, उसके लिए यहाँ पे जो लास्ट ऑप्शन दिख रहा है इस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है। और यहाँ पे सबसे पहले डेट को सिलेक्ट करना है, किस डेट से किस डेट तक जो है कि आप डाउनलोड करना चाहते हैं, यहाँ पे डेट को सिलेक्ट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेते हैं 365 डे। तो जैसे हम सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है प्रोसीड के ऑप्शन, प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे कुछ सेकेंड तक वेट करना है और यहाँ पे देखिए स्टेटमेंट जो है कि डाउनलोड हो गया है। अब यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है व्यू स्टेटमेंट के ऑप्शन, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों जितना भी आपने ट्रांजैक्शन किए हैं phonepe App से, यहाँ पे देखिए पूरा ही यहाँ पे हिस्ट्री देखने के लिए मिल जाता है, पूरा स्टेटमेंट यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। एक साल का यहाँ पे हमने स्टेटमेंट को निकाले हैं। और इस स्टेटमेंट को आप कहीं भी किसी के पास भी आप जो है कि शेयर कर सकते हैं। शेयर करने के लिए थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से व्हाट्सएप पे भी आप जो है किसी के पास शेयर कर सकते हैं। कौन सी डेट में कितना पैसा क्रेडिट हुआ है और कौन सी डेट में कितना पैसा डेबिट हुआ है, सारा कुछ यहाँ पे डेट टाइम सब कुछ देखने के लिए मिल जाता है। phonepe App transaction का स्टेटमेंट को डाउनलोड कर सकते हैं।